नमस्कार दोस्तों, आपने एक कहावत तो सुनी होगी कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है। वही कहावत हमारे जीवन पर लागू होती है। जीवन में अगर कुछ बड़ा करना चाहे तो छोटी छोटी चीज़ों से हमें शुरुआत करनी पड़ेगी, तभी हम जाकर अपने जीवन के बड़े लक्ष्य को हासिल कर पाएंगे। मैं आप बात करने जा रहा हूँ फाइनेंशियल नॉलेज से संबंधित। अगर आप छोटी छोटी बचत कर सके तो आप आने वाले समय में बहुत बड़ा फंड इकट्ठा कर सकते हैं। जो व्यक्ति अपने जीवन में बचत करना चाहते हैं और अपने बचत के पैसों पर किसी भी प्रकार का जोखिम नहीं चाहते, उनके लिए आपको मैं बताने जा रहा हूँ भारत सरकार द्वारा संचालित post office में RD अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, यानी रिकरिंग डिपॉजिट। इसमें आप अपने पैसों पर बहुत अच्छा इंटरेस्ट ब्याज प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए आप और हम सभी मिलकर के इंडियन पोस्ट द्वारा संचालित RD अकाउंट को समझते हैं। तो आपको मैं ले चलता हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पर, जो आप देख सकते हैं मेरे इस मोबाइल में पीओ इंटरेस्ट कैलकुलेटर, ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। इस ऐप को आप डाउनलोड कर लें। जैसे ही हम पीओ इंटरेस्ट कैलकुलेटर पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने ये ऐप ओपन होती है, जो आप देख सकते हैं। सबसे ऊपर आपको RD रिकरिंग डिपॉजिट पर आप क्लिक करें। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको RD से रिलेटेड सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। जैसे ही हम इस RD रिकरिंग डिपॉजिट पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने ये विंडो खुल जाती है। RD के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए हम RD इंटरेस्ट के सामने जो ये पॉइंट दिखाई दे रहा है येलो कलर पर, इसमें इस पर हम क्लिक करते हैं और इस पर क्लिक करने पर हमारे सामने ये विंडो खुलती है, जिसमें आप देख सकते हैं इसमें RD से रिलेटेड सारी जानकारी दी गई है कि RD कितने साल की होती है, RD कौन-कौन शुरुआत करवा सकता है और RD कितने रुपयों से इसकी शुरुआत की जा सकती है और RD पर मिलने वाला इंटरेस्ट रेट कितना है और RD पर लोन भी मिलता है, उसके लिए टर्म एंड कंडीशन है। इस ऐप में आप सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वैसे RD की जानकारी मैं आपको बता दूं कि RD जो है मिनिमम दस रुपये से शुरुआत की जा सकती है, लेकिन दस रुपये छोटी अमाउंट होती है मंथली की, इसलिए आप सौ रुपये से इसकी जो है शुरुआत कर सकते हैं। कितने भी जो है मनी के साथ में आप इसकी शुरुआत कर सकते हैं। इसकी कोई जो है लिमिट नहीं है और ये पाँच साल की होती है। आप इसे सिंगल अकाउंट में भी खुलवा सकते हैं, जॉइंट अकाउंट भी खुलवा सकते हैं और बच्चे के नाम से भी जो है आप खुलवा सकते हैं। लेकिन जो है आपके गार्जियन के तौर पर आपके डॉक्यूमेंट लगेंगे। ये सारी इसमें जानकारी आपको दी गई है। वर्तमान में अगर आप देखें तो इसकी ब्याज दर जो है सिक्स पॉइंट सेवन अभी चल रही है और आप इसमें अपने सेविंग किए हुए पैसों पर सिक्स पॉइंट सेवन इंटरेस्ट रेट के हिसाब से बहुत अच्छा इंटरेस्ट प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए आप और हम सभी मिलकर इस ऐप के माध्यम से जो है अपने सेविंग किए गए पैसों के जो है इंटरेस्ट की गणना करते हैं। चलिए RD इंटरेस्ट कैलकुलेटर पर मान लीजिए हम सौ रुपये से मंथली जो है RD शुरुआत करवाना चाहते हैं पाँच सालों के लिए, तो हम RD कैलकुलेशन के माध्यम से सिक्स पॉइंट सेवन ब्याज दर के हिसाब से जो है पाँच सालों के लिए कितना जो है हमें इंटरेस्ट होने वाला है वो हम देखने वाले हैं। हम कैलकुलेट पर क्लिक करते हैं। जैसे ही कैलकुलेट पर क्लिक करते हैं हमारे सामने में ये विंडो ओपन हो जाती है। अब देख सकते हैं आप, हमने जो मंथली सौ रुपये की RD से हमने शुरुआत की, टोटल डिपॉजिट हमारे छः हज़ार रुपये हुए। इस पर हमें इंटरेस्ट रेट सिक्स पॉइंट सेवन के हिसाब से एक हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये प्राप्त हुए और टोटल अमाउंट जो है सात हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये प्राप्त हुए। अगर आप ये RD जो है दस साल तक कंटिन्यू रख पाते हैं तो आपको जो है दस साल बाद सत्रह हज़ार पिचासी रुपये प्राप्त हो गए। आप देख सकते हैं मात्र सौ रुपये की राशि से आपने जो है दस सालों में सत्रह हज़ार पिचासी रुपये का फंड तैयार किया है, जो कि नाम मात्र की राशि है। और इसी तरह हम और कैलकुलेशन देखते हैं आगे बढ़ते हुए। मान लीजिए हम मंथली के जो है पाँच सौ रुपये की जो है RD अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं पाँच सालों के लिए, तो अब हम कैलकुलेशन देख सकते हैं। अगर पाँच सौ रुपये मंथली हम जो है पाँच सालों के लिए RD खुलवाना चाहते हैं, उस पर ब्याज रहे ब्याज दर जो है रहेगी सिक्स पॉइंट सेवन। और हम कैलकुलेट पर क्लिक करते हैं तो हम देख सकते हैं कि पाँच सालों के बाद में पाँच सौ रुपये की RD जो शुरुआत हमने की है, हमारे टोटल जो रकम जमा होगी, डिपॉजिट जो होगी तीस हज़ार, उस पर हमें पाँच हज़ार सात सौ बयासी रुपये का ब्याज मिलेगा और टोटल जो अमाउंट होगी पैंतीस हज़ार सात सौ बयासी रुपये हमें प्राप्त होंगे। अगर RD को हम कंटिन्यू रख पाते हैं तो हमें ये रकम जो है पिचासी हज़ार चार सौ सत्ताईस रुपये दस सालों के बाद में प्राप्त होगी। आप देख सकते हैं मात्र पाँच सौ रुपये से हमने शुरुआत की है और लगभग हमने जो है पिचासी हज़ार का फंड दस सालों में इकट्ठा कर लिया है। अब चलिए हम कैलकुलेशन के लिए और जानते हैं। पाँच सौ से जो हमने जो है कैलकुलेशन की, अब मान लीजिए हम मंथली के एक हज़ार रुपये बचा पाते हैं सेविंग के ज़रिए। एक हज़ार के RD पाँच सालों के लिए सिक्स पॉइंट सेवन ब्याज दर के हिसाब से। अब देख लीजिए आप, पाँच सालों के बाद में हज़ार रुपये हमारे बचा पाते हैं मंथली, तो साठ हज़ार जमा होंगे और उस पर इंटरेस्ट हमें ग्यारह हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये मिलेगा और टोटल अमाउंट होगी इकहत्तर हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये। और इसी को अगर दस साल तक कंटिन्यू रख पाते हैं तो आप देख सकते हैं एक लाख सत्तर हज़ार आठ सौ चौपन रुपये जो है आपको प्राप्त होंगे, जो कि बहुत अच्छी राशि है। दस सालों में मात्र आपने एक हज़ार बचा करके जो है मंथली आपने जो है एक लाख सत्तर हज़ार आठ सौ चौपन रुपये का जो है फंड आपने इकट्ठा कर लिया है। चलिए और कैलकुलेशन के ज़रिए हम आगे बढ़ते हैं। अभी तक हमने हज़ार रुपये जो है सेविंग किए हैं मंथली के ज़रिए। मान लीजिए अब हम जो है मंथली के जो है पंद्रह सौ रुपये से शुरुआत करते हैं। अगर मंथली के हम पंद्रह सौ रुपये बचा पाते हैं RD अकाउंट में जमा करके, तो आप देख सकते हैं पाँच सालों के लिए कितना अमाउंट होगा। लगभग आप देख रहे हैं नब्बे हज़ार रुपये तो हम जमा कर पाएंगे और इस पर इंटरेस्ट मिलेगा अपन को सत्रह हज़ार अड़तालीस रुपये। और आप जो देखेंगे टोटल अमाउंट हमें पेबल होगी जो एक लाख सात हज़ार अड़तालीस रुपये। अगर इस RD को हम कंटिन्यू रख पाते दस सालों के लिए तो आप देख सकते हैं दो लाख छप्पन हज़ार दो सौ इक्यासी रुपये जो है आपको प्राप्त होंगे। देख लीजिए, मात्र आपने महीने के पंद्रह सौ सेविंग के ज़रिए बचाए और आपने दस सालों में बहुत अच्छा फंड जो है आपने इकट्ठा कर लिया है। मैंने आपको कहा था बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है। आपने पंद्रह सौ के ज़रिए इतना अच्छा फंड तैयार कर लिया है। अब इस कैलकुलेशन को थोड़ा और आगे समझते हैं। अब आगे देखते हैं हम मंथली के हमने जो है अभी पंद्रह सौ से कैलकुलेशन की है। अभी अपन देखते हैं कि हमने महीने के दो हज़ार रुपये जो है सेविंग के ज़रिए बचाए और RD अकाउंट में इन्वेस्ट किए।
तो अब आप कैलकुलेशन देख सकते हैं पाँच सालों के लिए। कैलकुलेट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने देखिए इसकी गणना जो है आप देख सकते हैं दो हज़ार मंथली डिपॉजिट हमने किए हैं पाँच सालों के लिए। टोटली डिपॉजिट कर पाएंगे हम एक लाख बीस हज़ार और इस पर इंटरेस्ट जो मिलेगा बाईस हज़ार सात सौ इकतीस रुपये और टोटल जो अमाउंट हमें जो है मिलेगा एक लाख बयालीस हज़ार सात सौ इकतीस रुपये। और इसको अगर अपन कंटिन्यू रख पाते हैं तो आप देख सकते हैं तीन लाख इकतालीस हज़ार सात सौ आठ रुपये हमें दस सालों में हमारा फंड तैयार हो जाएगा। मंथली के हमने दो हज़ार बचा करके जो है बहुत अच्छा फंड हमने जो है तैयार किया है। आपने देखा है अपने सेविंग के ज़रिए हमने मंथली के मात्र दो हज़ार रुपये बचाए हैं और उसको हमने जो है इन्वेस्ट करके एक अच्छा फंड जो है तैयार किया है। इसकी गणना को हम और आगे बढ़ाते हैं। अब देख लीजिए, अगर आप दिन के सौ रुपये बचा पाते हैं और मंथली के तीन हज़ार रुपये जो है होते हैं, अगर तीन हज़ार के अगर मैं गणना यहाँ पर करूँ तो आप देख सकते हैं इस RD अकाउंट में अगर इन्वेस्ट हम करें सिक्स पॉइंट सेवन ब्याज दर की हिसाब से पाँच सालों के लिए, तो अब आप देख सकते हैं आप पाँच सालों में एक लाख अस्सी हज़ार टोटल आप जमा कर पाएंगे। उसका आपको चौंतीस हज़ार संतानवे रुपये आपको ब्याज के मिलेंगे और आपको टोटल जो अमाउंट होगा दो लाख चौदह हज़ार संतानवे रुपये आपको प्राप्त होंगे। अगर आपको इसको जो है दस साल तक कंटिन्यू रख पाते हैं तो जो आपको मिलेगी पाँच लाख बारह हज़ार पाँच सौ तिरसठ रुपये। बहुत ही अच्छा फंड जो है आपके लिए जमा होने वाला है, बहुत अच्छा इंटरेस्ट मिलने वाला है आपको। अभी आपने देखा है कि आपने मात्र अगर सौ रुपये दिन के बचा लेते हैं और महीने के तीन हज़ार रुपये अगर आपके पास में जमा हो जाते हैं और आप RD अकाउंट ओपन करवा लेते हैं तो आप देख लीजिए आपको पाँच सालों में और दस सालों में कितना अमाउंट होने वाला है आपके साथ सामने सामने है, बिल्कुल आप देख सकते हैं। और अच्छा फंड आप तैयार कर सकते हैं इन दस सालों में, क्योंकि aaj ki bachat kal ki samridhi का aadhar है। चलिए इस कैलकुलेशन को और आगे बढ़ाते हैं। मान लीजिए हमने मंथली के चार हज़ार रुपये बचा लिए है, सेविंग कर लिए है और इसको हमने RD में इन्वेस्ट कर दिए है, मंथली चार हज़ार की RD.
पाँच सालों के लिए। इस पर सिक्स पॉइंट सेवन ब्याज दर के हिसाब से अभी कैलकुलेट करते हैं। देख लीजिए, पाँच सालों का ये बिल्कुल आपके सामने है। आप जो टोटल जमा करेंगे दो लाख चालीस हज़ार, इस पर इंटरेस्ट मिलेगा आपको पैंतालीस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये और टोटली जो अमाउंट होगा दो लाख पिचासी हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये। और दस साल तक आप इसको कंटिन्यू रख पाते हैं तो अमाउंट आपको जो होगा छः लाख तिरासी हज़ार चार सौ सत्रह रुपये। बहुत ही अच्छा फंड आपके लिए जो है तैयार होगा सेविंग के ज़रिए इंटरेस्ट को मिला करके। वैसे आप post office में कितनी भी RD ओपन करवा सकते हैं, इसके लिए कोई लिमिट नहीं है। चलिए इस कैलकुलेशन को और आगे बढ़ाते हैं। मान लीजिए आपने पाँच हज़ार रुपये महीने के बचा लिए और उस RD अकाउंट में इन्वेस्ट कर दिया आपने, तो अभी कैलकुलेशन देखते हैं। पाँच सालों के लिए जो है पाँच हज़ार रुपये की राशि सिक्स पॉइंट सेवन ब्याज दर के हिसाब से जो अमाउंट डिपॉजिट होगा आपके सामने और उस पर मिलने वाला इंटरेस्ट उसके कैलकुलेशन करते हैं आपके सामने। देख लीजिए, पाँच हज़ार रुपये के RD पाँच साल के लिए आपने जो है इकट्ठा किए हैं तीन लाख रुपए और इस पर इंटरेस्ट आपको मिला है छप्पन हज़ार आठ सौ उनतीस रुपये और टोटल अमाउंट पेबल आपको हुए हैं तीन लाख छप्पन हज़ार आठ सौ उनतीस रुपये। बहुत ही अच्छा फंड है। अगर RD आप कंटिन्यू दस साल तक करते हैं तो आप देख सकते हैं आठ लाख चौपन हज़ार दो सौ बहत्तर रुपये जो है आपको दस सालों के बाद में अगर RD कंटिन्यू रख पाते हैं तो ये अमाउंट मिलेगी। तो दोस्तों, मैंने इस वीडियो के माध्यम से ये बताया आपको कि जो व्यक्ति अपने जीवन में अपने पैस बचत किए हुए पैसों पर जो है किसी प्रकार का जो है जोखिम लेना नहीं चाहता, अपने इन्वेस्टमेंट को सेफ रखना चाहते हैं, वो आप post office के रिकरिंग डिपॉजिट RD account को ओपन करके अपने फंड को तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने ये वीडियो आपको नॉलेज पर्पज़ से फाइनेंशियल नॉलेज रिलेटेड इंफॉर्मेशन देने के लिए बनाया है और जीवन में आप जो है अपने बजट के अकॉर्डिंग जीवन में छोटी-छोटी बचत ज़रूर करें। जब आप पैसों को गुल्लक में रखते हैं तो वो पैसे की कीमत जो है कम होती जाती है, लेकिन आप जो है उसको सेफ इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छा बजट तैयार कर पाते हैं। आपको मैंने बताया है कि जो है मात्र आप दस रुपये भी बचाएँ, क्योंकि दस के सौ होने में, सौ के हज़ार होने में, हज़ार के लाख होने में और लाखों के करोड़ों होने में टाइम नहीं लगता है दोस्तों। इसलिए जीवन में छोटी बचत करें, लेकिन ज़रूर करें, क्योंकि पैसा ही इंसान को सच्ची खुशी देता है। पैसा है तो सब कुछ है। इसलिए आप जीवन में छोटी-छोटी बचत करके अपना अच्छा एक फंड तैयार करें। आपकी बचत ही आपको ये तय कर पाएगी कि कुछ सालों के बाद आपके खाते में हज़ारों है, लाखों है या करोड़ों है। इसलिए स्मार्ट बनिए, स्मार्ट इन्वेस्टमेंट कीजिए और सब परिवार सदा आनंद में रहिए, क्योंकि पैसा ही इंसान के लिए सब कुछ है। दोस्तों, अपने परिवार की खुशी के लिए, अपने घर की जिम्मेदारियों के लिए पैसा बहुत मायने रखता है। इसलिए आपसे निवेदन रहेगा, इस वीडियो को जो भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं, जीवन में शुरुआत भले ही आज से ही करें, कल के भरोसे ना रहे, क्योंकि जीवन में पैसा ही आपको सच्ची खुशी देगा और कोई नहीं। मेरे इस वीडियो में को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। इस चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। मैं आपको एज ए मोटिवेशनल स्पीकर के तौर पर आपको समय-समय पर ऐसी जानकारियाँ आपको मैं जो है आपके बीच में शेयर करता रहूँगा। इसलिए आप मेरे चैनल को जो है लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का प्रेम और आशीर्वाद और मार्गदर्शन मिलता रहे। मंच उद्घोषक, motivational speaker, anchor Mahendra Solanki, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।